Hello guys, welcome back. ये Electrochemistry की वीडियो नंबर सेकंड है और उम्मीद आपने पहली वीडियो देखी होगी, तो फिर ये भी देखा होगा कि हम इस फॉर्मूले तक पहुँच चुके थे। और वो फॉर्मूला कौन सा था? हम यहाँ तक आ चुके थे कि ई सेल जो होता है, इससे पहले ई नॉट सेल, ये जो ई नॉट सेल है ये क्या होता था? E naught right minus E naught left. याद होगा आपको, यहाँ जो राइट में था वो कॉपर था, लेफ्ट में था वो जिंक था। तो हम लिख सकते थे इसको क्या, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode, ठीक है ना। तो और कैथोड पर इंडिविजुअल रिएक्शन होती थी, आपको याद है। तो E naught cell is equal to ये था हमारा कैथोड पे क्या, copper two positive slash copper minus E naught anode पे क्या था, zinc two positive slash zinc. देखो हम कभी भी, कभी भी जब स्टैंडर्ड स्टेट की बात करते हैं, यहाँ स्टैंडर्ड ई नॉट का मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। जब भी हम स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो पहले आयन आता है फिर एटम आता है, ठीक है, पहले आयन फिर एटम। तो ई नॉट सेल का ये फार्मूला हो गया था, E naught cathode minus E naught anode. तो अभी मैं आपके सामने बिल्कुल क्लियरिटी कर दूं इसी की बात के ऊपर, ताकि फिर बाद में कोई कंफ्यूजन ना रहे। याद होगा आपको जब हम एट एनोड लिखते थे तो हम किस तरह से लिखते थे कि भाई जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए और ये बन गया। हम जब लिखते थे कैथोड तो हम क्या लिखते थे कि कॉपर ने दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए और वो ये बन गया, ठीक है। अब कई बच्चों के, ए, दिमाग में कई सवाल उठते हैं और वो बेचारे उनको फाइंड आउट करने के लिए इधर उधर अपने टीचर वगैरह से कंसल्ट करते हैं, तो जो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम की वजह से वो चीज़ क्लियर नहीं हो पाती। तो मैं आपको बिल्कुल सिंपल सिंपल लैंग्वेज में बात को बता दूं, बिल्कुल, अ, क्लियर कट कि ये चीज़ होएगी और आपको कैसे बचना है। देखो एट एनोड और एट कैथोड पे जो loss of electron, gain of electron हुआ है, इसे इंडिविजुअल रिएक्शन बोलते हैं या फिर रिएक्शन एट ईच इलेक्ट्रोड। और अब मैं जो बोलने वाला हूँ उसको ध्यान से सुनना। ये देखो मैंने क्या लिख दिया। अगर, अगर मैं ये बोलूं कि जो पहली रिएक्शन है वो भी जेड एन टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन गेन करके जिंक बनती है, और दूसरी रिएक्शन कॉपर टू पॉजिटिव, ये भी दो इलेक्ट्रॉन गेन करके ये कॉपर बनती है। कई जगह आपको ये भी लिखा हुआ दिखाई देगा, तो आपको इससे हैरान नहीं होना है, क्योंकि ये जो रिएक्शन आपके सामने है ये असल में कौन सी रिएक्शन है, इसी रिएक्शन को बोलते हैं हम, इन दोनों रिएक्शन को ही बोलते हैं हम, जो वर्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ सुनना, स्टैंडर्ड, यानी जब ये वर्ड आ जाए स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है ना, तो जब ये वर्ड स्टैंडर्ड यूज हो जाए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, तो आपको हर बार गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करके दिखाना होगा। याद करो, आप हर बार जब भी स्टैंडर्ड, ये नोट का मतलब स्टैंडर्ड होता है, तब जब भी कभी ये स्टैंडर्ड वर्ड आता है, आप हमेशा आयन को क्यों लिखते हो पहले, फिर बाद में एटम लिखते हो, क्यों? क्योंकि ये वही खेल है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है ना। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में इस वैल्यू को क्या लिखते हैं हम, ई नॉट, क्या, zinc two positive slash zinc. इस वैल्यू क्या लिखते हैं, E naught copper two positive slash copper. तो ये इस बात से मत अपने आप को कंफ्यूज करना कि यार ये तो जिंक पे भी इन्होंने इलेक्ट्रॉन गेन करवा दिया, कॉपर पे भी इन्होंने इलेक्ट्रॉन गेन करवा दिया। इन सभी गेन करवाने का जो रीजन है वो कहाँ छुपा हुआ है, स्टैंडर्ड। ये वर्ड यहाँ आ गया, वहाँ दोनों तरफ गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे और ज़्यादा कोई कंफ्यूजन होगी नहीं आपको। कुछ मैं एक दो और आपको इसके सबूत दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये यूज़ करते हैं। ये देखो आपकी एनसीईआरटी में इस टेबल को ध्यान से देखो, ये आपकी एनसीईआरटी में जो टेबल है, इस टेबल में अगर आप ध्यान से इसको कंपेयर करो तो आप ये देखोगे, इस टेबल को पूरी को देखो, ये देखो ये टेबल, इस टेबल में आप जितनी भी वैल्यूज़ को देख रहे हो, जितनी भी वैल्यूज़ को देख रहे हो, हर वैल्यू में ध्यान से देखो, gain of electron, gain of electron, ये सब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करके ये बनाते हैं। <clears throat> Silver gain of electron, copper gain of electron, zinc, ये रहा आपका जिंक गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करके जो वैल्यू बना रहा है, वो यहाँ सभी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन दिखा रखे हैं। क्यों दिखा रखे हैं? क्योंकि ये जो वर्ड है स्टैंडर्ड, इसकी वजह से इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की जो वैल्यू है, इसकी वजह से क्या हो जाती है आपकी, ये हो जाती है कौन सी, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन जो जहाँ भी आए वो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, ठीक है। अब इतना तो दिमाग में चली गया होगा गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये नॉर्मल इंडिविजुअल रिएक्शन होती है। गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन तभी होता है जब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो, ठीक है। अब देखना ज़रा ध्यान से, जो मैं अगली बात बताऊं, जितनी भी ये जो वैल्यूज़ हैं जो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करके आई हैं, इन सभी वैल्यूज़ को जैसे अब मैंने आपको टेबल में दिखाया था, और जो कल आप डेरिवेशन के बारे में हम जो डिस्कशन कर रहे थे Nernst Equation की डेरिवेशन, तो ध्यान से देखना एक बार।
हम यहाँ पर आ चुके हैं। कुल मिला के हम इस इक्वेशन को डेराइव करने की बात कर रहे थे। कौन सी थी ये? ई सेल। अब ये स्टैंडर्ड नहीं है, ये क्या होती है? ई नॉट सेल, ये स्टैंडर्ड है। Minus zero point zero five nine by N log right upon left का एन। <clears throat> तो राइट में कौन सा था? अगर पूरी इंडिविजुअल रिएक्शन को देखो, ओवरऑल रिएक्शन को देखोगे तो राइट में जिंक था और लेफ्ट में कॉपर था। यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अच्छा, एक बात और भी मैं आपको बता दूं, ये जो आपकी एनसीईआरटी में आपको जो सेल दे रखा है ये इस तरीके से, ये आपका, इसको हम क्या बोलते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को, डैनियल सेल, ठीक है ना। आपको याद है वैसे तो देव डी करके मैंने लिखवाया था, ये डैनियल सेल है। आपको पता है इसके अलावा और किसी भी सेल को अगर कहीं पे <clears throat> सिल्वर, मैग्नीशियम, ठीक है ना, कैडमियम, कॉपर, कॉपर तो चलो इसमें है, और कुछ भी आ जाए तो उसको क्या हम डैनियल सेल बोलेंगे? नहीं। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगा होगा तो मैं बता दूं, डैनियल जो साइंटिस्ट था उसने अपनी लाइफ में एक ही सेल बनाया था जिसमें उसने लेफ्ट में जिंक को डाला था, राइट में कॉपर को डाला था, और इस सेल को उसकी याद में हम सिर्फ डैनियल सेल से रिप्रेजेंट करने लगे, ठीक है ना। हालांकि हम इसको क्या और क्या क्या बोल सकते हैं, इसको हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, और इसके अलावा वोल्टिक सेल वगैरह सब कुछ बोल सकते हैं, लेकिन जो डैनियल सेल है और किसी सेल को हम डैनियल सेल नहीं बोल सकते। डैनियल सेल सिर्फ ये ही है, लेफ्ट में जिंक, राइट में कॉपर, इतना पॉपुलर कि नाम डैनियल सेल से रिप्रेजेंट होता है इसको, ठीक है। ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। ओके, तो अभी हम जो कैलकुलेशन करने वाले हैं उससे पहले हम इसकी छोटी सी डेरिवेशन करते हैं। जैसे कि आपको पता लग ही गया कि स्टैंडर्ड स्टेट में, स्टैंडर्ड स्टेट में जो हम इसको डिराइव करने वाले हैं, तो जैसा कि आपको इस बारे में बिल्कुल कंफर्मेशन पता लग चुकी है कि स्टैंडर्ड स्टेट में ये जो रिएक्शन है वो किस तरह से लिखी जाएंगी, तो मैं इसको लिख रहा हूँ इस तरह से कि जिंक इज इक्वल टू किसके, हालांकि एनोड पे है zinc, but in standard state, in standard state जो आपकी जिंक है वो किस तरीके से लिखी जाएगी, वन मिनट, जो जिंक है उसको हम लिखेंगे क्या, जेड एन टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन गेन और ये जिंक, ये आपका एक सिंगल इलेक्ट्रोड आ गया। सिंगल इलेक्ट्रोड के लिए ई सेल कैसे डिसाइडेड होता है, उसको ध्यान से सुनना भी सिंगल इलेक्ट्रोड के लिए। तो सिंगल इलेक्ट्रोड के लिए E cell is equal to E cell किसका, सेल तो लिखेंगे नहीं क्योंकि सिंगल है, तो यहाँ हम लिखेंगे Z N two positive slash Z N is equal to क्या, ई नॉट सेल किसका, Z N two positive slash Z N minus में ये जो वैल्यू दी थी आर टी टू एफ, ये वैल्यू आई थी आर टी टू एफ की, ये कैलकुलेशन थी नर्स्ट ने बताई थी, Nernst Equation है ये। और नेचुरल लॉग किसका, वन अपॉन में, देखो राइट में तो कोई आयन है नहीं, तो वन अपॉन में जेड एन टू पॉजिटिव ये आ गया। अब इसी तरह से in standard state, in standard state, standard state और जो एस टी पी है इसके बीच में भी मैं बहुत बड़ा डिफरेंस आज आपको बता दूं। ये, अ, माइंड ट्विस्ट करने वाली कुछ बातें हैं जो आज की क्लास में ही डिस-, डिस्कस होगी। एस टी पी और स्टैंडर्ड स्टेट अगर कोई सोचता हो ये दोनों सेम है, तो ये देखो माइंड ट्विस्टर। एस टी पी पे temperature zero degree Celsius, standard state पे टेम्परेचर पच्चीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। प्रेशर वन ए टी एम, यहाँ भी प्रेशर वन ए टी एम के लिए बोल देते हैं। ओके, स्टैंडर्ड स्टेट का इस्तेमाल कहाँ करते हैं, थर्मो डायनामिक, डायनामिक, ठीक है। और यहाँ इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं, normally ideal gas for one mole, one mole ideal gas के लिए, ठीक है ना। तो थर्मोडायनेमिक में हम इसको, तो ये आई यू पी ए सी के रूल रेगुलेशन है, हम इन्हीं के अकॉर्डिंग चलते हैं, ठीक है। तो ये आप नोट कर देना, हाईलाइट कर लेना कहीं भी। तो इन स्टैंडर्ड स्टेट में अब इसको देखें रिएक्शन को, तो ये कैसी होती है, कॉपर टू पॉजिटिव, दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए और क्या बन गया, कॉपर। फिर से अब इसका representation E copper two positive slash copper is equal to क्या हो जाएगा, ई नॉट। देखो ई सेल है, अब सेल तो है नहीं पूरा, ये तो हाफ रिएक्शन है, ठीक है ना, वो भी स्टैंडर्ड स्टेट में है, तो इसको ऐसा लिखना ही होगा और कोई हमारे पास तरीका है नहीं इसके लिए। Z N two positive, Z N, Z N बोल रहा हूँ मैं, कॉपर टू पॉजिटिव कॉपर, और माइनस में वही R T two F natural log क्या वन माइनस में कॉपर टू पॉजिटिव, इस तरीके से। ओके, अब आगे अगर हम बात करें तो ई एम एफ के लिए इस डेरिवेशन में हम ई सेल यानी E M F is equal to क्या होगा, कोमा लगा दो, ई सेल जो होगा वो इस डेरिवेशन के लिए हम यहाँ लिख सकते हैं क्या, E cathode minus E anode, ठीक है, E cathode minus E anode. अब कोई कहेंगे कि यार ये तो क्वेश्चन, ये तो हमने ई नॉट के लिए पढ़ा था, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode. बिल्कुल भाई, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, हमने वहीं पढ़ा था। लेकिन आप ये देखो ना, हम सारी कंडीशन कौन सी ले रहे हैं, स्टैंडर्ड, ठीक है ना। तो यहाँ जो ई सेल है ये भी हमें उसी की फॉर्म में लिखना है। तो अब ईजिली पुट कर दो वैल्यू को और आपका आंसर आ गया। यहाँ कैथोड, कैथोड के लिए हम कौन सा इस्तेमाल करने वाले हैं, ये स्टैंडर्ड स्टेट किसके लिए था, एनोड के लिए था। ये स्टैंडर्ड स्टेट किसके लिए था, कैथोड के लिए था। बिल्कुल वैसे ही जैसे हम डैनियल सेल में पढ़ते थे। कुछ नहीं करना, वैल्यू को रखो और आपका आंसर आ गया। इसी के बाद जो है डेरिवेशन में वो यहाँ कर देता हूँ। तो देखो E cell is equal to क्या आएगा आपका, E cell is equal to अब आ जाएगा ई कैथोड। ई कैथोड की वैल्यू अगर मैं देखूँ तो वो ये वाली है, ठीक है। इक्वेशन नंबर है आपकी ये टू, इक्वेशन नंबर है आपकी ये वन। तो इन शॉर्ट अगर मैं बोल दूँ तो यहाँ टू माइनस वन हुआ है और कुछ नहीं है। तो टू माइनस वन को हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका E naught copper two positive, copper minus का आर टी अपॉन, आमतौर पर ये एन एफ होता है, एन एफ होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन जिंक टू पॉजिटिव में दो होते हैं तो इसलिए वो दो लगा रखा है, कोई बड़ी बात नहीं है। Natural log one divide by copper two positive, ठीक है। और माइनस में अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें से इस हिस्से में से माइनस करेंगे तो ई नॉट सेल किसका, जिंक, सॉरी ये zinc two positive slash zinc minus में यहाँ आ जाएगा आपका R T by N F, वही natural log one by Z N two positive, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इक्वेशन आप ओपन करोगे तो माइनस का ये हो गया, ये हिस्सा क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो जो ये माइनस का होगा इसको इसके पास ले आओ, हो गया आपका खेल खत्म। E naught copper two positive slash copper minus में E naught Z N two positive slash Z N, ये हो गया। और जो प्लस वाला हिस्सा है उसको हम आगे ले आएंगे, या फिर एक काम कर सकते हैं हम इसमें से माइनस को कॉमन भी ले सकते हैं, ठीक है। और अगर हम इसमें से माइनस को कॉमन लें तो कुछ ये चीज़ आपके सामने आ जाएगी, ये माइनस इस तरीके से, क्योंकि हमें जो डिराइव करना है वो एक बार यहाँ लिख लो। इसका सेटअप क्या था, E cell is equal to E naught cell minus में zero point zero five nine by N log right upon left का आयन, राइट में कौन सा था, Z N two positive upon copper two positive, overall reaction में देखने पर ये था हमारा, ठीक है।
तो ये तो आपका वैसे ही आ गया, ठीक है। यहाँ माइनस है तो आप इस माइनस को जब ओपन करोगे तो ये ऐसा हो जाएगा प्लस, यानी आप माइनस को कॉमन ही लोगे। मैं मैं तो सिंपल ही लिख रहा हूँ, R T by N F, यहाँ हो जाएगा natural log one by copper two positive, और ये हिस्सा प्लस वाला हो गया क्या, R T by N F और natural log one by Z N two positive. अगर मैं आपसे यहाँ बोलूँ कि चलो ये तो पूरा का पूरा तो आपको याद ही होगा, ई नोट कॉपर माइनस में ई नोट जिंक, वही तो क्या होता है, ई नोट सेल होता है। अच्छा, यहाँ पर अगर आप कॉमन लोगे तो आर टी एन एफ ये कॉमन हो गया माइनस का, तो ये हिस्सा प्लस का हो गया one by copper two positive, ये माइनस का हो जाएगा क्या, one natural log one Z N two positive, इस तरीके से बीच में माइनस है। अब आपको याद होगा ये तो ई नॉट सेल हो गया माइनस का आर टी एन एफ, अगर नेचुरल लॉग को लेते हैं, नेचुरल लॉग का हम यूज करें, ठीक है, और natural log A minus B होता है तो क्या करते थे हम, natural log A minus natural log B होता है तो हम क्या करते हैं, natural log A by B, यही तो करते थे, वही करने वाले हैं। ए बाई बी तो ए ये हो गया one by copper two positive divide by B हो गया one by zinc two positive, तो जिंक ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और अगली ही इक्वेशन में जो आने वाला है वो आपका ये आ जाएगा, ये देखो यहाँ आ जाएगा आपका ई नोट सेल, इस तरीके से ई नोट सेल माइनस क्या R T N F natural log, अब जिंक टू पॉजिटिव ऊपर आ गया और कॉपर नीचे आएगा, बिल्कुल वही इक्वेशन बनती जा रही है। तो finally E cell is equal to क्या आया, ई नॉट सेल, आर की वैल्यू कांस्टेंट है 8.314, टेम्परेचर स्टैंडर्ड शीट में मैंने अभी भी बताया था 298, एन की वैल्यू वही आएगी जो इलेक्ट्रॉन कटते हैं, फैराडे की वैल्यू 96,500 कूलम है, ठीक है, तो ये हो जाएगी फैराडे की वैल्यू 96,500 जो है ये फिक्स है। अगर इसी चैप्टर के लिए मैं इस इंफॉर्मेशन को भी आपको बताऊं तो ये इन्फॉर्मेशन कुछ ही है, ध्यान से सुनना। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, ये होता है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कॉलम। तो बताओ वन मोल इलेक्ट्रॉन पे चार्ज यानी six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा, यार मल्टीप्लाई तो करोगे ना, minus nineteen multiply by six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, जैसे मल्टीप्लाई करोगे ninety three six thousand four hundred eighty seven coulomb, ये आंसर आएगा। और ये इसी को वन मोल इलेक्ट्रॉन के चार्ज को कहते हैं, जो कि इक्वल हो जाता है किसके, वन फेराडे, जिसको रफली क्या बोल देते हैं हम, ninety six thousand five hundred coulomb, ठीक है ना। तो ये वन फेराडे चार्ज है, माइकल फेराडे ने इसको करा था डिस्कवर।
बुक बाइंडिंग की शॉप पे काम करने वाला एक मामूली सा लड़का बन गया बहुत बड़ा साइंटिस्ट, ठीक है। तो आगे चलते हैं, ये तो हो गया हमारा ख़त्म। अब इसको अगर मैं बोल दूं यहाँ पे ई नोट सेल आ गया, माइनस का आर की वैल्यू, टी की वैल्यू, एफ की वैल्यू सब रख दोगे, नेचुरल लॉग को हटाएंगे तो लॉगरिथम आएगा, और मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, 2.303 से मल्टीप्लाई कर दें तो फाइनली में जो हमारे पास आएगा वो ये रह जाएगा logarithm Z N two positive slash copper two positive. ये वही फॉर्मूला है जिस पे हम न्यूमेरिकल करने जा रहे हैं अब, ठीक है। तो सभी वैल्यू अगर मैं यहाँ पुट कर दूं तो ये आंसर आ जाएगा। आर की वैल्यू क्या, आर की वैल्यू 8.314, ठीक है। टेम्परेचर क्या, स्टैंडर्ड स्टेट में 298 केल्विन। अच्छा, फैराडे क्या, एंड सिक्स थाउजेंड फोर फाइव हंड्रेड कॉलम, इस तरीके से ये जूल पर मोल पर केल्विन, ठीक है ना। इस तरीके से सारी वैल्यू पुट कर दे तो ये सारी की सारी आ जाएंगी। अच्छा, नेचुरल लॉग को लॉग में कन्वर्ट करते तो 2.303 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो सब कुछ करने के बाद फाइनल में ये आंसर आएगा। तो ये वो डेरिवेशन थी जो एग्जाम में नहीं आती, आज तक तो आई नहीं। और अब इससे आगे हम करते हैं करना क्या, न्यूमेरिकल को स्टार्ट। तो सबसे पहले जो हमारा पहला न्यूमेरिकल है वो निकालते हैं इसी पे ही। ओके, तो फर्स्ट न्यूमेरिकल हमारी लिस्ट का ये देखो, ये बहुत सीरीज में लगाए हुए हैं न्यूमेरिकल हैं, तो यहाँ तक तो हो ही गया था, यहाँ आ गए थे हम। Calculate E M F of the cell in which the following reaction take place. E naught cell की वैल्यू ये है और ये रिएक्शन आपकी गिवन है। तो रिएक्शन जो गिवन है उसको मैं लिख रहा हूँ। ये आपकी इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, इन टेक्स्ट का क्वेश्चन है, तो आप अपनी एनसीईआरटी पे जल्दी से निशान भी लगा लो कहाँ पे इन टेक्स्ट में। बिल्कुल ये 3.5 है, तो हम जो कर रहे हैं वो इन टेक्स्ट का 3.5 है, इस क्वेश्चन को कर रहे हैं हम, ठीक है। Calculate E M F of the cell, अगर ये जो वैल्यू है इक्वेशन आपकी ये दे रखी है, आपको ई एम एफ निकालना है, यानी वही सेम प्रोसेस यहाँ फॉलो होगा। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है इन टेक्स्ट का 3.5, ये है क्वेश्चन, ठीक है। इन टेक्स्ट 3.5 रीड कर लो, प्रोसेस वही है जो लास्ट क्लास में हमने आ, सीखा था, और बिल्कुल अपने सीरीज में चलते रहेंगे हम, ताकि आपको पता लगता रहे कि किस किस तरह से आंसर निकलेंगे, और छोटी कैलकुलेशन से बहुत बड़ी बड़ी कैलकुलेशन तक जाएंगे हम, नेक्स्ट लेवल तक।
तो अभी हम जो करने वाले हैं वो है न्यूमेरिकल नंबर दिस, ये न्यूमेरिकल हम करने वाले हैं। तो इसमें कहा गया है कैलकुलेट ईएमएफ को कैलकुलेट करो, इक्वेशन ये है और इक्वेशन की शक्ल देखते के साथ ही आपको पता लग गया होगा कि ये ओवरऑल इक्वेशन है। निकल प्लस में two A G will give you, two A G की जो वैल्यू है वो है zero point zero zero two molar और यहाँ से निकल टू पॉजिटिव और इसकी वैल्यू भी दे रखी है प्लस में टू ए जी, यानी आपको ओवरऑल रिएक्शन दे रखी है। तो स्टेप आपको याद होंगे, शुरुआत कैसे करते थे, एट एनोड, एट एनोड। अब एनोड पे यहाँ हम कोई स्टैंडर्ड स्टेट वाली रिएक्शन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन, जितने भी आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो सारे नॉर्मल है। वो जो डेरिवेशन थी वो अलग है, बाकी सारे क्वेश्चन बड़े नॉर्मल स्टेट में करने हैं आपको। क्या निकल पता लग गया, निकल ने इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए तो ये आ गया आपका टू इलेक्ट्रॉन। सिल्वर ये आ गया आपका एट कैथोड, ठीक है, एट कैथोड यहाँ सिल्वर ने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर दिया तो ये सिल्वर है, ठीक है। यहाँ दो से इसे मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, तो मल्टीप्लाई करने के बाद ये दो से दो कैंसिल होगा इस तरीके से और एन की वैल्यू क्या आ जाएगी टू, ठीक है। ये फिर से आपकी कौन सी रिएक्शन आ गई, ओवरऑल रिएक्शन, निकल प्लस में two A G positive will give you nickel two positive plus two A G, ये ओवरऑल वही आ गई जो क्वेश्चन में गिवन थी। अगला जो स्टेप है वो क्या है, सेल रिप्रेजेंटेशन। सेल रिप्रेजेंटेशन, तो इसमें क्या करना है हमें, ये पहले सॉल्ट ब्रिज, फिर लेफ्ट, फिर राइट, लेफ्ट में एनोड, एनोड पे कहाँ है, ये रहा एनोड, क्या है, nickel slash nickel two positive और इसकी कंसंट्रेशन है आपकी zero point one six zero molarity. यहाँ पे राइट में क्या, राइट में आ जाएगा आपका, अ, सिल्वर, सिल्वर की कंसंट्रेशन दे रखी है zero point zero zero two molarity slash ये सिल्वर। तो सेल रिप्रेजेंटेशन के बाद क्या निकालते हैं हम, ई नॉट सेल। तो ई नॉट सेल कैसे निकलेगी, E naught cathode minus E naught anode, ठीक है ना। कैथोड राइट वाला होता है, ये कैथोड है। ये लास्ट क्लास में भी मैंने बताया था, हमेशा राइट वाले को कहते हैं कैथोड, लेफ्ट वाले को कहते हैं एनोड, इस तरीके से। तो कैथोड को हम कैसे लिखने वाले हैं, ई नोट। अब देखो आ गया ना स्टैंडर्ड स्टेट। अब अपने आप पहले क्या लिखना है आपको, आयन, फिर एटम, ठीक है। पहले अब यहाँ भी क्या आ जाएगा, आयन, फिर एटम। तो ये छोटी सी बात है, बाकी तो सारे जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो तो सारी सेम ही चलती रहेंगी। तो इनमें से वैल्यू जो दे रखी है क्वेश्चन में वो पहले ही दे रखी है कि पूरे ई नोट सेल की जो वैल्यू है, आप कहोगे इसका यूज़ क्या हुआ, भाई यूज़ तो आपको टाइम के साथ साथ पता लगता चला जाएगा। ये पहले ही दे रखी है one point zero five volt minus कर कर आके इन्होंने पहले ही दे रखी है ये रही ई नोट सेल की वैल्यू, ठीक है। अब ये जो वैल्यू आ गई आपकी, तो अभी आपको ई सेल का जो फॉर्मूला है उसमें इस वैल्यू को पुट करना है। तो अब देखो आगे ई सेल कैसे निकालेंगे, तो E cell is equal to E naught cell minus zero point zero five nine by N log, अभी अभी जो ड्राइव किया है राइट अपॉन लेफ्ट का आयन, किसका, ओवरऑल रिएक्शन, ये रही ओवरऑल रिएक्शन, इसका राइट अपॉन लेफ्ट का आयन देख लो भाई, साफ साफ पता लग रहा है nickel two positive divided by A G positive का स्क्वायर, ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ हम ई नोट सेल की जो वैल्यू है वो रखने वाले हैं, जो कि गिवन है one point zero five minus zero point zero five nine by N की वैल्यू हमने देखो यहाँ से निकाली थी, जितने भी इलेक्ट्रॉन कटते हैं, तो ये आ गया आपकी टू लॉग राइट, राइट का एन क्या है, निकल, निकल की कंसनट्रेशन ये है, तो ये आ गया आपकी one point six into ten की power minus one divided by A G की है ये टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, लेकिन इसका स्क्वायर भी है, ठीक है ना। कैलकुलेशन तो आप बड़े आराम से कर लोगे इसकी, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा मुश्किल है नहीं। लॉग देखो मैं होता तो कुछ ऐसे करता, इसको पॉइंट को और आगे ले जाता, मैं इसको सिक्सटीन इंटू टेन की पावर क्या बनाता, माइनस टू बनाता। अगर इसको आप बढ़ा रहे हो तो इसको घटाओ और कम कर दो, माइनस वन माइनस टू कर दो, ठीक है ना, अगर एक डिजिट बढ़ाए तो। नीचे इसका क्या हो जाएगा, फोर इंटू टेन की पावर क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स, ठीक है ना। तो ये कट गया फोर और ये भी कट गया माइनस फोर, ऊपर चला जाएगा ये, तो वन पॉइंट जीरो फाइव माइनस का zero point zero five nine by two log जो है इसको पूरे कैलकुलेट कैसे करेंगे, दस की पावर चार, ये भी ऊपर चला जाएगा ना। तो जो आंसर आएगा इसका, ठीक है ना, दो से कैंसिल होने के बाद पूरा का पूरा फोर पॉइंट, ये देखो one point zero five minus zero point zero five nine by two into में ये आ जाएगा आपका फोर पॉइंट साठ इक्कीस, कैंसिल करने के बाद जीरो पॉइंट नाइन वन, ये आंसर आ जाएगा आपका zero point nine one four volt, ये आंसर आ गया। तो रिपीटेशन था ही, ये कल जैसा ही क्वेश्चन था, तो अब इससे जो नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चन है हम उस पर ध्यान देंगे थोड़े से, अब जो लेवल है इसको और बढ़ाएंगे। तो अब की बार जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है ये, राइट द Nernst equation लिख के दिखाओ, डिटरमाइन ई एम एफ भी निकाल के दिखाओ, और ये रिएक्शन दे रखी है, यानी अब की बार सेल रिप्रेजेंटेशन आया है हमारे पास। ठीक है, तो क्वेश्चन देख लिया होगा आपने, स्टार्टिंग करते हैं, इसको करना शुरू करते हैं। तो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में हम इस क्वेश्चन की शुरुआत करेंगे इसकी Nernst Equation से, यानी इसमें Nernst Equation बोला यानी फॉर्मूला है वही Nernst Equation जो आज हमने डराइव की थी। तो यहाँ पे है, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, इसकी कोई इसमें नहीं मिलेगा आपको एनसीईआरटी में। तो क्या है, magnesium slash magnesium two positive, और यहाँ पर zero point zero zero one molarity concentration, double slash यानी salt bridge, copper two positive, value है zero point triple zero one molarity और स्लैश में कॉपर <clears throat> ये वैल्यू है। This is your cell representation. और इंडिविजुअल इलेक्ट्रोड की जो स्टैंडर्ड वैल्यू है वो दे रखी है इन्होंने, इसकी दे रखी है minus two point three seven volt और इसकी दे रखी है copper two positive slash copper की plus zero point three four volt, minus two point three seven, okay two point three seven, zero point three four volt दोनों की दे रखी है। ओके, आंसर की बात करें तो शुरुआत कैसे करनी है, सिंपल, बिल्कुल एट एनोड से करनी है। ठीक है, एनोड पे वही magnesium will give you magnesium two positive two electron, इस तरीके से। ओके, एट कैथोड की अगर बात की जाए तो यहाँ भी क्या लिखेंगे हम, कॉपर टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन गेन और ये कॉपर, ठीक है, दो से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल, यहाँ भी एन की वैल्यू दो, लेकिन हर बार नहीं आएगी। ठीक है, एम जी प्लस में copper two positive will give you M G two positive plus में copper, this is your overall reaction. ठीक है ना, वही चीज़ बार बार रिपीट हो रही है। अच्छा, सेल रिप्रेजेंटेशन, सेल रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो हालांकि दे रखा है सेल रिप्रेजेंटेशन, लेकिन ये हमारी हेल्प करेगा। ठीक है ना, सेल रिप्रेजेंटेशन दे रखा है, कंसंट्रेशन छोड़ के आप नॉर्मल भी ऐसे ये ऐसा कैसे लिख सकते हो, कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। M G two positive double slash copper two positive slash copper. अब इस सेल रिप्रेजेंटेशन से हम निकालते हैं ई नॉट सेल। क्या होती है E naught cell, right minus left. Right क्या है, copper two positive slash copper minus left क्या है, E naught M G two positive slash M G, standard state में है तो आयन पहले आएगा।
ठीक है ना। आज हम पूरे दिन में यही देख रहे हैं, स्टैंडर्ड स्टेट आयन पहले, स्टैंडर्ड स्टेट आयन पहले। तो इस वैल्यू की जो वैल्यू दे रखी है plus zero point three four minus, minus two point three seven ये है, और फाइनली ऐड कर दें तो ये जो वैल्यू है ये आ जाएगी टू पॉइंट सेवन वन वोल्ट। अच्छा, एक और बात बताता हूँ, कभी भी ई नोट सेल, सेल की जो वैल्यू है वो माइनस में नहीं आएगी, हमेशा किस में आएगी, पॉजिटिव में आएगी। इस चीज़ को भी आज, आज कई खास चीज़ें आ गई आपके सामने, जैसे स्टैंडर्ड और स्टैंडर्ड स्टेट और एसटीपी में फ़र्क होता है, आईयूपैक ने बताया। अच्छा, जैसे, अ, जो वैल्यू है ये कभी भी नेगेटिव नहीं आएगी, अगर नेगेटिव आ गई तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगी, स्पॉन्टेनियस ही नहीं होगी, ठीक है ना। जैसे, अ, स्टैंडर्ड में आयन पहले आता है और नॉर्मल, अ, सेल रिएक्शन में आप, अ, गेन और लॉस इलेक्ट्रॉन दिखा सकते हो ऐसे करके, लेकिन स्टैंडर्ड स्टेट में पहले आयन आएगा और हमेशा गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करके ही दिखाना होगा, जैसे हमने वो टेबल देखी थी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की। ये वैल्यू आ गई। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमारा फॉर्मूला आता है वही जो अभी तक हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं इस फॉर्मूले को, ई नॉट सेल का। तो देखो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो अब आने वाला है ई सेल। ई सेल जो कि होता है क्या, E naught cell minus zero point zero five nine by N log right upon left का एन कहाँ से, ओवरऑल रिएक्शन से, ठीक है। तो magnesium two positive divide by क्या, कॉपर टू पॉजिटिव, ये आ गया। तो यहाँ आ गया ई नोट सेल की value two point seven one, zero point zero five nine, N आपने देख ही लिया, ये रहा टू, ठीक है। लॉग राइट का आयन, राइट का आयन क्या है, एम जी, एम जी का ये जो वैल्यू है ये है टेन की पावर माइनस थ्री, यहाँ जो वैल्यू है ये टेन की पावर माइनस फोर। ये तो यार आसान कैलकुलेशन होगी, लॉग टेन ही हो गया। तो two point seven one zero point zero five nine by two, यो इसे कैंसिल करोगे तो आप साफ पता लग रहा है log ten, log ten one होता है। तो two point seven one minus में zero point zero two nine five इस तरीके से माइनस कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और ये जो आंसर आएगा ये है two point six eight zero five volt, ये आ, आ गया आपका आंसर, ठीक है। एक क्वेश्चन को और ट्राई करते हैं, फिर मैं दो क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दूंगा। उम्मीद है आप वो दोनों क्वेश्चन आराम से कर पाओगे। तो देखो एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं। अब की बार जो क्वेश्चन है आपकी ये नोट्स में ही है। The following chemical reaction is occurring in the electrochemical cell, कौन सी?
ये रिएक्शन एम जी यानी ओवरऑल रिएक्शन दे दी और सभी की वैल्यू भी दे दी। Will the above reaction be spontaneous, पूछ रहे हैं कि क्या ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है यानी डाउटफुल है, हो सकता है आंसर नेगेटिव भी आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद मैं दो क्वेश्चन होमवर्क के लिए दूंगा। तो देखो आज का लास्ट क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन ये भी आउट ऑफ एनसीईआरटी है, जितने भी क्वेश्चन आउट ऑफ एनसीईआरटी है प्रैक्टिस के लिए हैं, सारे कर लेंगे हम जितने भी आज तक आए हैं। तो एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, एम जी प्लस में two A G positive value है zero point triple zero one, molarity will give you M G two positive value है zero point one zero, molarity plus में टू ए जी। ठीक है, यहाँ ई नॉट सेल की जो वैल्यू दे रखी है मैग्नीशियम की, M G two, M G की जो वैल्यू दे रखी है वो है माइनस का two point three six volt, और दूसरी ई नॉट सेल की जो वैल्यू दे रखी है silver A G positive slash A G की वो दे रखी है zero point eight one volt. इस तरीके से। तो आंसर की अगर बात करें तो एट एनोड, एनोड पर कौन सी रिएक्शन होगी भाई? अच्छा, अब आज इतनी ज़्यादा नई नई बातें बता दी तो मैं एक नई बात और जोड़ रहा हूँ यहाँ पे, ध्यान से सुनना। देखो, हालांकि सभी को पता लग जाता है कि एनोड मैग्नीशियम ही है क्योंकि मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है, लेकिन एक तरीका और होता है एनोड पता करने का। कौन सा? इन दोनों ई नोट की वैल्यूज़ में जो ज़्यादा नेगेटिव होती है या फिर जो ज़्यादा कम होती है वो रिड्यूसिंग होती है। याद रखो, ये टेबल बना लेना रजिस्टर के टॉप पे। E naught value more negative का मतलब है मोर रिड्यूसिंग, का मतलब है जो रिड्यूसिंग होता है उसी पे ही क्या हो रहा होता है, ऑक्सीडेशन। का मतलब है यही एनोड पर आएगा क्योंकि एन ऑक्स, ऐसे भी बच्चे याद कर लेते हैं, एन ऑक्स एक बैल, ठीक है, एन ऑक्स, एनोड पे ही ऑक्सीडेशन होता है। ठीक है, तो एनोड पे ही ऑक्सीडेशन होता है। तो या, या पूरी सीरीज को आप लिख लेना, और वैसे शॉर्ट में याद करना हो तो जो ज़्यादा नेगेटिव होता है वही एनोड पे आता है। बड़ा सिंपल। तो पता लग गया मैग्नीशियम है एनोड पे, इस ट्रिक को याद रखना ताकि आगे आने वाले इसमें प्रॉब्लम ना हो। मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा इस तरीके से, और एट कैथोड की बात की जाए तो कैथोड इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, यानी सिल्वर इलेक्ट्रॉन गेन सिल्वर, ठीक है। मोर रिड्यूसिंग जो होता है वही ऑक्सीडेशन करता है।
कल की क्लास में या नेक्स्ट क्लास में मैं बताऊंगा रिडॉक्स रिएक्शन, यानी इलेवेंथ क्लास की चीज़ें हैं ये, ठीक है ना, इलेवेंथ क्लास में पढ़ते थे हम इनको। तो यहाँ अगर हम देखें तो दो से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो हमें सेम करने होते हैं, तो दो से मल्टीप्लाई, एन की वैल्यू क्या आ गई आपकी टू, ठीक है। तो मैग्नीशियम प्लस में two A G will give you magnesium two positive will, और यहाँ पर अगर देखो तो क्या हो रहा है, प्लस में टू ए जी, ठीक है। किसी को ना मोर रिड्यूसिंग और ऑक्सीडेशन में दिक्कत हो तो मैं एक छोटी सी हिंट दे देता हूँ, आप अपना ट्राई कर लेना इसको, कभी गलत होगी ही नहीं। ये देखो, इतना तो सभी को पता ही होगा कि जिंक प्लस में copper two positive will give you Z N two positive plus में कॉपर, ये मेन रिएक्शन है। सुन लो ध्यान से, नहीं तो फिर वो ये बाद में अपना रिडॉक्स रिएक्शन ही पढ़ते रहना। बताओ कि यहाँ जिंक पे क्या हो रहा है, जिंक का ऑक्सीडेशन नंबर है जीरो, यहाँ पे, यहाँ जिंक का ऑक्सीडेशन नंबर है टू, ये तो पता होना चाहिए, ये इलेवेंथ में रिडॉक्स में था। ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होने को कहते हैं हम ऑक्सीडेशन, यहाँ दो से जीरो है, ये देखो डिक्रीज हो रहा है तो इसे क्या कहते हैं, रिडक्शन, ठीक है। अच्छा, ये अगर रिडक्शन है तो करवा कौन रहा है रिडक्शन? अगर ये इस पे रिडक्शन हो रहा है तो करवा कौन रहा है, जिंक। तो हम कह सकते हैं कि जिंक क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट। रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, जिंक। और जिंक अगर रिड्यूसिंग एजेंट है तो उस बेचारे पर खुद पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। यानी जो रिड्यूसिंग होता है उसी पे क्या हो रहा होता है, ऑक्सीडेशन। ये देखो, और जो ऑक्सीडाइजिंग होता है उसी पे क्या हो रहा होता है, रिडक्शन। समझ लो, नहीं तो फिर पी ब्लॉक एलिमेंट में बहुत प्रॉब्लम होगी। जो रिड्यूसिंग होता है उसी पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन कहाँ होता है, एनोड। एनोड ऑक्सीडेशन किसे कहते हैं, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये रहा loss of electron, N ox, ठीक है। बच्चे ऐसे भी याद करते हैं, एन ऑक्स। और इसका उल्टा लाल बिल्ली, रेड कैट, यानी कैथोड पे क्या हो रहा होता है, रिडक्शन, लाल बिल्ली, एन ऑक्स, ठीक है। वही सेम प्रोसेस अब आगे चलेगा। क्या सेल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है भाई, क्या करोगे इसका, M G slash M G two positive double slash क्या ए जी पॉजिटिव ए जी, ये आ गया। उसके बाद ई नॉट सेल निकालना होता है, और वो कैसे निकलता है, ई नॉट राइट, यानी A G positive slash A G minus में E naught M G two positive slash M G value रखेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, zero point eight one minus में ये आ गई minus two point three six. आपका आंसर अगेन पॉजिटिव आ गया और वो कितना पॉजिटिव आया, थ्री पॉइंट वन सेवन वोल्ट। यहाँ लिखना है आपको एक लाइन में, positive sign indicate that this reaction is spontaneous, ठीक है ना, क्योंकि साइन क्या है, पॉजिटिव। अब बात आती है कि ई नॉट सेल निकाल के दिखाओ, तो देखो भाई ई नॉट सेल भी, सॉरी ई नॉट सेल तो निकल गया, ई सेल भी, तो E cell is equal to क्या, ई नॉट सेल माइनस में zero point zero five nine by N log right upon left का एन, राइट कौन सा है भाई, M G two positive divided by A G positive का स्क्वायर, ठीक है। ई नॉट सेल है three point one seven minus zero point zero five nine by N की वैल्यू फिर से टू, सारी टू आ रही है अभी तक तो। तो एम जी को अगर हम देखें तो इसकी वैल्यू है ये रही टेन इनवर्स, और इसको अगर देखें तो इसकी वैल्यू है टेन की, देखो ये रही, ये वैल्यू है टेन की पावर माइनस फोर का स्क्वायर माइनस एट हो गया, और ऊपर ले जाएंगे three point one seven zero point zero five nine by two log, ये हो जाएगा कैलकुलेशन करके टेन की पावर ऊपर ले जाएंगे तो सेवन, सेवन ऊपर ले जाएंगे तो प्लस का सेवन, ठीक है, सेवन लॉग टेन हो गया, तो three point one seven minus zero point zero five nine by two, ये हो जाएगा सेवन लॉग टेन यानी सेवन। कैलकुलेशन के बाद इसका आंसर आएगा आपका two point two point nine six three five volt, ठीक है, ये आंसर आ गया। अब आपको भी इसी तरह से, अ, घर से जो क्वेश्चन करने हैं वो मैं दे रहा हूँ। ये दो क्वेश्चन है, आपको ये नंबरिंग भी इसी की लिखनी है जो यहाँ पे है सेवनटीन, एक तो ये सेवनटीन करना है, टू थाउजेंड सिक्सटीन में आया था, कोशिश करना हो जाएगा। और एक जो करना है वो है फोर्टी, ये फोर्टी भी आपको करना है, टू थाउजेंड नाइन में आया था। तो दो क्वेश्चन है आपके होमवर्क के लिए, यहाँ मैं लिख भी रहा हूँ इस पे होमवर्क, होमवर्क, ठीक है। तो सेवनटीन एक होमवर्क है और एक फोर्टी एक होमवर्क है। उम्मीद है आपको ये क्लास बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आई होगी। मैंने पांच बहुत खास बातें बताई थी और उम्मीद है वो पांचों खास बातें आपको अच्छी तरह से याद होंगी, ठीक है ना। अच्छी तरह से उन पांचों खास बातों को समझ में अपने दिमाग में रखना। और thank you so much for this class. अ, अगली क्लास में मिलते हैं। आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, उसको मैं एक बार बता दूंगा किस तरह से आपको वो देना है, ठीक है। Thank you so much for this class, take care.